हेलो दोस्तों आप सबी लोगों का स्वागत हैं आपके अपने चैनल आरेम बोक्स ओफिस में तो गैस आज हम लोग जानने वाले साउत फी एक्षन फिल्म धा लेजन्ट के बोक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में तो गैस सबसे पहले बात करते हैं इस मूई के बजट की तो इस मूई का बजट है पेता लिस करोड और इस मूई को वल्डवाज 2500 स्क्रीन में रिलिस किया गया था और इसके लीडरोल में आपको सरवानन उर्वासी रोटेला एंट गीतिका टीवारी इसके लीडरोल में आपको नजर आया थे और इस मूई को रिलिस होए गया जाज 12 दिन हो चुके है तो इसके 12 दिन के बोक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं तो वीडियो को एंट तक देखना तो गैस सबसे पहले बात करते हैं इस मूई का फर्ष्ट डे कलेक्शन के बारे में तो अपने पहले दिन इस मूई ने 6 करोड रुपे के ओपनिंग ली थी फिर बात करते हैं जिस मूवी के दूसरे दिन के box office collection की तो अपने दूसरे दिन इस मूवी ने 3 करोड 20 लाख रुपे का collection किया था यानि कि इस मूवी ने अपने सुरुवाती दो दिनों में इस मूवी का जो collection है और 9 करोड 20 लाख रुपे का collection कर चुकी है तो फिर बात करते हैं जिसमूव के तीसरे दिन के box office collection की तो अपने तीसरे दिन इस मूवी ने एक करोड़ 75 लाख रुपे का collection किया है यानि कि इस मूवी ने अपने शुरुती तीन दिनों में 10 करोड 95 लाख रुपे का collection किया है। पने 5 दिन 1,0510, áp. तो फिर बात करते हैं गएजी समोई के 7 दिन के box office collection की तो अपने 7 दिन इस मुई न 80 लाक रुपया का कलेक्शन कर रही है यानि कि अपने शुरुवाती पहले ही अपते में इस मुई का जो टोटल कलेक्शन है वो 15 करोड 70 लाक रुपया कलेक्शन कर चुकी है तो फिर बात करते हैं गजिस मुई के दूसरे हपते इस मुई का जो टोटल कलेक्शन है वो 16 करोड 90 लाक रुपया कलेक्शन कर चुकी है तो पिर बात करते हैं गजिस मुई के हीट और फ्लोप की तो गजिस मुई को हीट उने के लिए 60 करोड रुपय का कलेक्शन करना पड़ेगा तब जाके ये movie इट सा भी तो सकती है विसे आपको क्या लगता है ये movie 60 करोड रूपे का collection करके एक इट movie सा भी तो सकती है comment में जरू बताना तो गैज आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिए इंद बंदे मातरम